दोस्तों, आपने सुना तो जरूर होगा कि इस्लाम में अल्कोहल कंज्यूम करना हराम है। अल्कोहल को इस्लाम में वर्क ऑफ सैटन माना जाता है। अभी हाल ही में कतर वर्ल्ड कप के दौरान भी अल्कोहल Ban कर दिया गया था। prophet muhammad के सेइंग्स के अकॉर्डिंग भी अल्कोहल को फॉरबिडन माना गया है। लेकिन ऐसा क्यों? इसका जवाब हम सीधा होली Quran के वर्सेस से जानते हैं। सूरह अल बकरा के वर्सेस 219 में लिखा है कि अल्कोहल के जितने लाभ नहीं हैं उससे ज्यादा वो डैमेज और डिस्ट्रक्शन लाता है। Quran के चैप्टर 4 और वर्सेस 43 के अकॉर्डिंग अगर शराब पीकर कोई नमाज पढ़ता है तो उसकी प्रेयर एक्सेप्ट नहीं होगी। वहीं सूरह अल बकरा के आयात 195 के अकॉर्डिंग इंसान को अपनी ही बर्बादी का कारण नहीं बनना चाहिए। इंसान का शरीर उसका नहीं बल्कि अल्लाह का दिया हुआ है और उस शरीर को तकलीफ देने का मतलब अल्लाह की प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाना है। एंड I hope अब आप समझ गए होंगे कि इस्लाम में अल्कोहल हराम क्यों है।